चंपा को अंग्रेजी में प्लूमेरिया कहते हैं। चंपा के खूबसूरत, मंद, सुगंधित हल्के सफेद, पीले फूल होते हैं। चंपा मुख्यतः पाँच प्रकार की होती है। एक डॉट सोन चंपा, दो डॉट नाग चंपा, तीन डॉट कनक चंपा, चार डॉट सुल्तान चंपा और कटहरी चंपा। सभी तरह की चंपा एक से एक अद्भुत और सुंदर होती है और इनकी सुगंध के तो क्या कहने। चंपा में पराग नहीं होता है, इसलिए इसके पुष्प पर मधुमक्खियां कभी भी नहीं बैठती हैं। आओ जानते हैं कि चंपा के फूलों के दस उपयोग। एक, चंपा के फूल अक्सर पूजा में उपयोग किए जाते हैं। दो, चंपा का वृक्ष मंदिर परिसर और आश्रम के वातावरण को शुद्ध करने के लिए लगाया जाता है। तीन, चंपा के वृक्षों का उपयोग घर, पार्क, पार्किंग स्थल और सजावटी पौधे के रूप में किया जाता है। चार, देवी माँ ललिता अंबिका के चरणों में भी चंपा के फूल को अन्य फूलों जैसे अशोक, पुन्नाग के साथ सजाया जाता है। पाँच, चंपा का वृक्ष वास्तु की दृष्टि से सौभाग्य का प्रतीक माना गया है। छह, चंपा को कामदेव के पाँच फूलों में गिना जाता है। इसकी सुगंध से मन मोहक हो जाता है। सात, चंपा के फूलों का तेल भी बनता है। आठ, चंपा के फूलों के इत्र भी बनता है। नौ, इसके फूल और वृक्षों के उपयोग औषधि के रूप में भी होता है। दस, हिंदू पौराणिक कथाओं में एक कहावत है, चंपा तुझ में तीन गुण रंग रूप और वास, अवगुण तुझ में एक ही भंवर न आए पास। रूप तेज तो राधिके, अरु भंवर कृष्ण को दास, इस मर्यादा के लिए भंवर न आए पास।